हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cookwith bholi में। तो आज हम बनाने वाले हैं नारियल के लड्डू। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी दूध लिया है। दूध को हल्का सा हमें गर्म कर लेना है। अब इसी में हम एक कटोरी नारियल का बुरादा डाल देंगे, खोपरा या डेसिकेटेड कोकोनट जो भी आप बोलते हैं। और इसे कंटिन्यू हम इस तरह से चलाते जाएंगे। फ्लेम को हमें लो ही रखना है क्योंकि ये बहुत जल्दी जलने लगती है। फ्लेम का आप खास ध्यान रखिए यहाँ पर। और इसे कंटिन्यू इस तरह से चलाते रहिए और थोड़ी ही देर में ये सारा दूध एब्जॉर्ब कर लेगी। जब हम इस तरह से दूध में इसे पका करके बनाते हैं तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही सॉफ्ट बनती है ये। तो इसे कंटिन्यू आप चलाते रहिए, बिल्कुल भी हमें छोड़ना नहीं है। और ये देखिए जितना भी दूध हमने डाला था वो सारा इसने सोख लिया है। अब इसी में हम एक कटोरी मिल्क powder डाल देंगे। तो जितना भी चीज़ मैं ले रही हूँ यहाँ पर वो सारा एक ही कटोरी से मेज़रमेंट करके लिया है मैंने। तो आप कोई भी एक कटोरी सेट कर लीजिए, उसी के हिसाब से आप सारा सामान ले लीजिए। और मिल्क powder डालने के बाद भी हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। और अगर आपके पास मिल्क powder नहीं है तो आप यहाँ पर ताज़ा मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। अब उसी कटोरी से आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पर शक्कर डाला है। तो शक्कर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं यहाँ पर, जितना भी आपको मीठा पसंद है उसके हिसाब से। और इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। और ये देखिए शक्कर डालने के बाद ये फिर से पानी छोड़ दी है। तो अभी, अभी इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है इस तरह से। और फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है हमें, इस बात का आप ध्यान रखिए। और ये देखिए इतना गाढ़ा हो चुका है ये। अब इससे ज़्यादा गाढ़ा हमें और नहीं करना है इसे। तो गैस को मैंने बंद कर दिया है और इस तरह कंटिन्यू हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से जले ना। और जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए हम फटाफट से इसके लड्डू तैयार करेंगे। तो ये देखिए जितना भी आपको साइज रखना है इसका, बड़ा या छोटा, आप उतने साइज का बना लीजिए। थोड़ा सा मैंने खोपरा बचा करके रखा हुआ था, उससे इसे इसके ऊपर इसे कोट कर देंगे हम, तो जिसे ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी और खाने में भी टेस्टी लगेगी। और ये लीजिए हमारे नारियल के लड्डू बन करके तैयार हैं। और देखने में जितने सुंदर लग रहे हैं ना, खाने में भी ये उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो आप सब भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप सभी को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।